आ, दोस्तों आ, आज हम लोग जो लाए हैं आपके यहाँ पे वो है पेमेंट और रिसिप्ट जो होता है उसके नीचे ना prepared by, checked by, passed by, authorised by, बहुत सारा ऐसा नाम होता है जो आपका नहीं रहता। टैली में भी वो दो लाइन पे क्रिएट कर देता है जिसके लिए स्पेस भी आपका खा जाता है। तो आज हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, ये देखिए अकाउंट इन्फो, वाउचर टाइप, ये पेमेंट और रिसिप्ट के लिए है, ऑल्टर पेमेंट। अब पेमेंट में जाके हम लोगों ने क्या किया, ये देखिए चेंज सिग्नेचर हेडिंग, इसको येस करना है और हेडिंग वन टू थ्री फोर क्या है, जैसे मैंने लिख दिया checked by, verified by, prepared by, passed by. तो इसको मैं सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी पेमेंट को पेमेंट खोलेंगे और पेमेंट का ऑल्ट पी करके एफ ट्वेल्व का इसका थोड़ा सा विड्थ जो है एट पॉइंट फाइव कर दीजिएगा। तो येस करने से ये देखिए ये आपका checked by, verified by, prepared by, passed by. अब ये बोले नहीं नहीं मेरे को एक काम चाहिए, आ, ये पास्ड बाय को ऑथराइज्ड बाय चाहिए, तो वो भी मैं अभी करके दिखाता हूँ। अब देखिए फिर से मैं account info, voucher type, alter में जाऊंगा, पेमेंट, उसके लिए यहाँ पे कर दूंगा ऑथराइज्ड बाय। तो कोई भी हेडिंग आप चेंज करेंगे वो आपका चेंज हो जाएगा। तो इसके लिए आपको ना ही दो लाइन का ज़रूरत है, ना ही दूसरा चीज़ पास करने का दरकार है। तो यहाँ पे सिंगल लाइन पे ही आ गया ऑथराइज्ड बाय। सेम आप अगर रिसिप्ट में जाएंगे तो रिसिप्ट में जाएंगे अकाउंट वाउचर ऑल्टर में रिसिप्ट, रिसिप्ट में जाने से बाद अच्छा हेडिंग में मैं दे देता हूँ, मान लीजिए पास्ड बाय, then होता है मान लीजिए चेक्ड बाय, then होता है ऑथराइज्ड बाय। अब यहाँ पे दो ऑथराइज सिग्नेचर ही मेरे को चाहिए, तो वो मैं कॉपी करके लगा देता हूँ। अब देखिए मैं रिसीप्ट वाउचर खोलूंगा, ये रिसीप्ट वाउचर देखिए मैं जैसे ही खोलता हूँ, सॉरी इसमें मैं प्रिंट करूंगा, देखिए वैसे ही आ जाएगा। इसको थोड़ा सा हम लोग ऑल्ट पी करके एफ ट्वेल्व करके इसका विथ एट पॉइंट हाइट जो है हाफ पेज का कर दूंगा। अगर आपको फुल पेज चाहिए फुल पेज कीजिए, विथ एट पॉइंट फाइव कर देंगे। तो ये करने ये करने से आप देखिए सुंदर सा दिखेगा, ये देखिए। सो, इसमें आप जो सिग्नेचरी हेडिंग है आपका परचेज, पेमेंट एंड रिसिप्ट, ये दोनों में आप इसको आराम से चेंज कर सकते हैं। और प्राइस के बारे में मैं बोलना नहीं चाहता हूँ क्योंकि प्राइस आपको पता ही है प्राइस क्या है। तो और हम लोग का चैनल को सब्सक्राइब करिए और और भी वीडियो आने वाला है। Thank you, bye.